अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की झलक आज भी mathura में देखने को मिल जाएगी। यहीं से शुरू हुआ था सन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह और यहाँ के सत्तावन ठाकुरों ने दिया था बलिदान। mathura से उठी क्रांति की चिंगारियों ने पूरे देश में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह छोड़ दिया और देश से अंग्रेजों को भागना पड़ा। अड़िंग की मिट्टी में आज भी ब्रजभूमि के रणबुकरों की शौर्यगाथा की खुशबू आती है। अंग्रेजी हुकूमत ने ब्रज क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कुचलने के लिए सत्तावन ठाकुर ग्रामीणों को फांसी पर चढ़ा दिया गया था। महीनों तक ग्रामीणों पर बड़े बड़े जुल्म ढाई। खंडर के रूप में मौजूद भरतपुर में नरेश सूरजमल की हवेली हंसते हंसते मौत को गले लगाने वाले आजादी के दीवानों की आज भी गवाह बनी हुई है। mathura गोवर्धन मार्ग पर बसा गांव अडिंग आजादी की शिल्पकारों की भूमि रहा है। यहाँ के लोगों का स्वाधीनता आंदोलन में योगदान इतिहास के पन्नों पर अंकित है। अडिंग में आजादी के आंदोलनों को बढ़ती संख्या के कारण ब्रिटिश हुकूमत ने यहाँ पुलिस चौकी की संस्थापना कर दी थी। अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय एक सिपाही अख्तियार ने बैरकपुर छावनी में कंपनी कमांडर को गोली से उड़ा दिया। इतिहास खंगालें तो बैरकपुर छावनी से मेरठ होते हुए देश में जगह जगह अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ विद्रोह की पुकार सुनाई देगी। mathura में भी क्रांति की चिंगारी सुलग उठी। 30 मई अठारह सौ सत्तावन को घटी इस घटना के बाद इस वीर ने अपने साथियों के साथ आगरा जा रहे राजकोष के साढ़े चार लाख रुपए की लूट कर ली। तांबे के सिक्के और आभूषण भी छोड़ दिए गए। लूटने के लिए सिपाही और शहरवासी दिन भर जूझते रहे। इन फैक्ट्री विद्रोही सिपाहियों ने जेल तोड़कर क्रांतिकारियों को निकाला और दिल्ली की ओर कूच कर गए। इतिहास बताता है कि 31 मई को इन लोगों ने कोसी पुलिस स्टेशन पर पुलिस बंगले में जमकर लूटपाट की। उन्होंने अंग्रेजों की मुखबिर के संदेह पर हाथरस से राजा गोविंद सिंह को भी vrindavan स्थित केसी घाट पर मौत की नींद सुला दिया। विद्रोह की गूंज के कारण तत्कालीन अंग्रेज कलेक्टर जनरल आगरा ने विद्रोह को दबाने के लिए विशेष सैनिक टुकड़ी बनाई। इन लोगों ने सराय में 20 जमींदारों को गोलियों से भून दिया। अड़िंग के क्रांतिकारियों ने भी खजाना लूटने का प्रयास किया। यहाँ के सत्तावन ठाकुर जाति के लोगों को बाद में अंग्रेजों ने ऐतिहासिक किले पर फांसी दे दी।
को यहाँ पे फांसी दी गई थी, वजह क्या थी?
अठारह सौ सत्तावन में जिस समय झांसी वाली रानी की अंग्रेज़ों द्वारा धोखे से जो हत्या कर दी गई थी, तो वहाँ से उस बेल्ट से एक चिंगारी और क्रांति का शोला और यहाँ मानो जो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में विशेष रूप से इसका वो हुआ। और यहाँ से ही ये जो मूल रूप से यहाँ से जो आंदोलन का जो चक्रव्यूह जो रचा गया था, वो यहाँ से रचा गया था। उस समय जो है यहाँ हमारा जो परिवार राजपूतों का था, वो जमींदार जागीरदार वो परिवार था। हमारे बाबा असेसर भी रहे। उस दौरान अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत फैलाने के आरोप में और सत्तर ठाकुर गौर परिवारों को अंग्रेज़ों ने सुलह के नाम पर धोखे से और उस किले पर बुलाया था, जो ये किला पहले राजा फौदाराम थे, जिनके कोई संतान नहीं थी। उसके बाद इसको अंग्रेज़ तहसील में परिवर्तित कर दिया और सदर तहसील अड़िंग ये यहाँ थी। पुलिस स्टेशन थाना भी यहीं पर था। तो धोखे से उन्होंने बुला करके और उनसे कहा गया कि आप अपनी नज़रें नीचे को झुका लें तो हम आपको रिहा कर सकते हैं। तो इस पर उन्होंने इस बात से इनकार किया और लड़ाई लड़ने का उन्होंने बिगुल तो फूंक ही दिया था। तो उन्होंने इस परिवार का सामूहिक जन बच्चा से फांसी दी गई थी ठाकुरों के वंश को नष्ट करने की नीयत से, जिसमें पूर्वज जो थे ठाकुर ढोकला सिंह, ठाकुर गंभीरा सिंह, ठाकुर सीसाराम सिंह और ठाकुर बाबा हरदेव सिंह, इनके सत्तर परिवार जन थे जिनको के सामूहिक मानो जो आई में फांसी दी गई थी। उसके बाद आज तक हमारी कई बार हमने मांग उठाई है, इस जो है अठारह सत्तावन के देशभक्त शहीदों को आज तक प्रशासन प्रशासन द्वारा कोई भी सत्ता रही हो, एक रुपए की माला से भी सम्मानित नहीं किया गया है। और इन लोगों के शहीद परिवारीजनों की ये मांग है कि यहाँ पर इस किले पर जहाँ शहीद हुए हैं उनका शहीद स्मारक जो है बनाया जाए। फांसी घर है जो आज भी स्थित है, जो ककैया ईंटों का कुआं बना हुआ है, उसमें जाल लगा हुआ है। यहाँ पर होली से दो दिन पहले दंगल जुड़ता है, जो दंगल उन देशभक्त शहीदों।